मसकली के सफर पर स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ नफीसा खान दोस्तों इन दिनों गैजट्स के बढ़ते इस्तमाल की वज़े से आँखों की रोशनी पर इसका गहरा असर देखने को मिलता है दिन भर में 10-12 घंटे स्क्रीन के सामने बिताने से आँखों के रेटिना पर इसका बुरा असर दिखने लगता है इससे आँखों की रोशनी में कमी क्यालावा आई ट्रायनेस और डाक सिर्कल्स का सामना करना पड़ता है आँखों की रोशनी बढ़ाने और दूसरी समस्याओं को दूर करने के लिए चश्मे दवा और सर्जरी की मदद ली जाती है मगर इन सबसे भी पहले ये ज़रूरी है कि आप एक ऐसे रूटीन को फॉलो करें जिनमें आँखों पर दबा और कम पड़े और उन्हें रिलेक्स होने के लिए भरपूर वक्त मिल सके अगर आप नेचुरल तरीकों से आँखों की रौश्णी बढ़ाना चाहते हैं तो आइरुवेद की मदद ले सकते हैं आज हम आपको आयूरवेद के उन परमपरागत उपायों के बारे में बताएंगे जो आँखों की रोशनी बढ़ाने में मददकार साबित होते हैं आयुर्वेद विशेशगी बताते हैं कि शरीर के दूसरे आंगों की तरह ही आंखों की सेहत को भी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की मदद से नियमित बनाये रखने में मदद मलती है इसे आंखों की रोशनी को बढ़ाने के अलावा रेटिना को बूस्ट करने और नर्वस को स्टिमूलेट करने में मदद मलती है इसके लिए आवला, मोरिंगा, शंक पुष्पी और अश्वगंधा का सेवन करी इसके अलावा यश्टी मधू और शो भंजन का भी इस्तमाल किया जाता है इसके अलावा घी से की जाने वाली नेत्र तरपनवीदी भी आँखों के लिए बहुत ज्यादा अच्छी मानी जाती है चली अब बारी-बारी से जानते हैं कि आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आप कौन सा आयूर वेदिक उपाय कर सकते हैं सबसे पहले बात करेंगे आंबला के रसकी आंबला को गूसबैरी भी कहा जाता है इसके सेवन से शरीर को एंटी ओक्सिडेंट और विटामिन ए वर सी की प्राप्ति होती है इससे रेटीना में सुधार आने लगता है और उम्र के साथ बढ़ने वाले मैकुलर डी जनरेशन का खत्रा कम होता है आपले का सेवन करने से आंखों को लिउब्रिकेट करने के अलावा ऐलेजन के प्रभावों से भी मुक्त किया जा सकता है यही नहीं आपला पाउडर का सेवन करने से आंखों में बढ़ने वाले धुंदले पन के अलावा जलन और रुखे पन को दूर किया जा सकता है वो लोग जिने आंखों में संक्रमन की अक्सर शिकायत रहती है यह उनके लिए भी बेहत फायदमन्द है आप जानते हैं कि आपला का इस्तेमाल आपको कैसे करना है आपको करना यह है कि आपले के रस को पानी में मिला कर पीएं इससे आपको फायदा मिलेगा इसके अलावा बाजार में मौजूद आपले के पाउडर को पानी में मिला कर आप पी सकते है आप ये भी कर सकते हैं कि आमले को आप अपनी डेली डायेट का हिस्सा बना ले डेली एक आमले का सेवन आपकी शरीर की कहीं सारी कम्यों को पूरा करेगा ही साथ ही आखों के लिए भी ये काफी ज़्यादा फायदिमंद होगा बात करेंगे त्रिफला पाउडर की आयुर्वेदिक के गुणों से भरपूर त्रिफला पाउडर बेहतकार कर उपाय है डायजेशन को बूस्ट करने के अलामा आखों से जुड़ी समस्याओं के लिए ये फायदेमंद होता है इसे आखों में होने वाले इंफेक्शन, सूजन और कम रोश्णी की समस्या को ठीक किया जा सकता है त्रिफला के चोण में विटामन सी और फ्लावनोईट्स की उच्च मात्रा पाई जाती है इसे आखों की क्लेनिंग को मेंटेन रखने में मदद मलती है National Institute of Health के अनुसार त्रिफला के सेवन से आखों के लंस में गलूटा थियोन के स्थर को बढ़ाने में मदद मलती है त्रिफला की मदद से अंटियोक्सिडन्ट एंजाइम के कारे में सुधार आता है अब बात करेंगे कि इसे इस्तमाल कैसे करना है तो आप एक साफ मग लें इसमें एक चमश त्रिफला का पाउडर मिला कर उबालें अब इसे कुछ देर तक उबलने के बाद थंडा होने के लिए रख दें अभी स्वानी से सुबह उठते ही अपनी आखे दो लें इसके बाद पलकों को कुछ देर छपकाएं इससे आखों की रोश्णी को नियमित बनाये रखने में मदद मलती है इस चीज का खयाल रखें कि त्रिफला पाउडर में जो त्रिफला है जब वो ठंडा होने के बाद नीचे बैठ जाए तब ही उसके पानी से अपनी आखे दोएं अगर पाउडर जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन कुछ लोगों को अनकमफरिबल फील ज़रूर हो सकता है इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि त्रिफला पाउडर जिन तीन चीजों से बनता है जैसे हरड, बहेडा और आवला इन तीनों को आप हलका मोटा कूट कर उबालने और फिर इसे छान कर इस्तिमाल करें इससे आपको किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं होगी अब बात करेंगे घी की घी में विटामिन और मिनरल प्रचूर मात्रा में पाया जाता है इसे आँखों में डालने से नैचरल लुब्रिकेशन होता है इसे आँखों का रूखापन कम होने लगता है और आई साइट में सुधार होता है आयूरवेद में इस परधती को नेत्र तरपन कहा जाता है आँखों में घी डालने के बाद नाक के अंदर घी की कुछ बूंदे टपकानी से भी फायदा मिलता है इसे इस्तमाल करने का तरीका ये है कि आपको आँखों को धोने के बाद शुद घी की कुछ बूंदों को आँखों में डालना है इसके अलावा जैसा कि हमने बताया कि घी से नेत्र तरपण भी किया जाता है इसमें होता यह है कि आँखों के आसपास आटे की दिवार बना ली जाती है फिर धीरे धीरे घी को आँखों के आसपास टपकाया जाता है इससे आँखों को बेहत फायदा मलता है अगर इस नुस्खे को आजमाना आपके लिए मुश्किल हो तो आप सीधे-सीधे ये करें कि रात को सोते वक्त दो-दो बूंद गाहे कागी अपनी आखों में टालने और दो बूंद अपनी नाख में इससे आपकी आखों को बेहत फाइदा होगा अब बात करेंगे शंक पुश्पी की शंक पुश्पी का सेवन करने से तनाव, सिर्दर्द और एंग्जाइटी से राहत मिलती है इसके लावा आखों की हल्थ को भी ये फाइदा पहुचाती है शंक पुश्पी को खाने से काप्स, प्रोटीन, अमीनो एसिट, मिरिस्टिक एसिद, फ्लवनॉइट्स और स्टेरोइड, पाइटो स्टेरोल की प्राप्टी होती है इसका सेवन करने का तरीका ये है कि आप इसे जूस के फॉर्म में या कैपसूल के तौर पर खा सकते हैं इससे स्क्रीन टाइम बढ़ाने से आखों में बढ़ने वाला स्ट्रेन कम होने लगता है इसके अलाबा शंक पुष्पी को पाउडर के रूप में पानी में मिलाकर पीने से भी फायदा मिलता है बात करेंगे अश्वगंधा की Journal of Ayurvedic and Herbal Medicine के अनुसाल आखों की रोशनी को बढ़ाने में अश्वगंधा बेहत फायदेमंद है इसमें मौजोद anti-inflammatory good nervous को stimulate करने में मदद करते हैं इसके सेवन से आखों की ठकान को दूर किया चा सकता है अगर बात करें इसके इस्तिमाल की तो अश्वगंधा में शेहद को मिलाकर खाने से धुंदलापन कम होता है इसके अलावा अश्वगंधा में मुलैठी और आंगली का पाउडर मिलाकर खाने से भी आपको पायदा होगा इससे आखों का धुंदलापन कम होकर रोश्णी बढ़ने लगती है तो अभी हमने जाना कुछ ऐसे आयुरवेदी कुपायों के बारे में जो आपकी आँखों को आराम देकर रोश्णी बढ़ाने में आपकी मदद करते हैं लेकिन हम हमेशा की तरह एक बार फिर से कहेंगे कि किसी भी नुसके को आजबाने से पहले किसी भी बात को फॉलो करने से पहले आप अपने डॉक्टर से सलह जरूर ले क्योंकि सबकी हल्थ कंडिशन्स अलग-अलग होती है तो अपना अपनी सिहत का हमेशा खयाल रखे हसते मुस्कुराते रहें और जुड़े रहें मसकली किसंग अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो काम आया हो तो इसे लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें मसकली को और देखते रहें मसकली शुक्रिया